ये चीज़ आपने भी नोटिस की होगी कि पाकिस्तान एक ऐसा लौता देश है जिसकी तरफ से भारत को लेकर कई सारी स्टेटमेंट्स आए दिन आती रहती हैं, कई सारे बयान आते हैं, लेकिन सामने से भारत की सरकार उनको कभी भी रिस्पॉन्ड नहीं करती है। हम कभी भी कोई जवाब नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान भारत को लेकर उल्टी सीधी स्टेटमेंट्स लगातार देता रहता है। अब सेम चीज़ आज की डेट में कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो कर रहे हैं। भारत की सरकार ने हरदीप सिंह nijjar की हत्या के आरोपों के ऊपर कोई भी जवाब देना या फिर कोई भी स्टेटमेंट जारी करना बिल्कुल बंद कर दिया है, लेकिन फिर भी सामने से जस्टिन ट्रूडो की तरफ से लगातार इस कंट्रोवर्सी के सामने एक के बाद एक स्टेटमेंट आ रही है। कुछ महीने पहले जस्टिन ट्रूडो ने भारत के ऊपर आरोप लगाया था कि भारत के कुछ एजेंट्स ने कनाडा की धरती के ऊपर हरदीप सिंह nijjar की हत्या की है। भारत की सरकार ने उस समय आरोपों से साफ तौर पर इनकार कर दिया था। अब इस बात को तीन महीने से ऊपर हो रहे हैं और ये कंट्रोवर्सी धीरे धीरे ठंडी हो रही थी, लेकिन कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने एक बार फिर से एक स्टेटमेंट जारी करके इस मामले को तूल दे दिया है। रेफरेंस के लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर beyond world is one news के आर्टिकल का स्क्रीनशॉट है। जस्टिन ट्रूडो ने अभी कुछ ही घंटे पहले एक स्टेटमेंट जारी करके कहा है कि कनाडा के अंदर हमले करवाने, कनाडा के ऊपर अटैक करने से भारत की प्रॉब्लम्स गायब नहीं होंगी। जस्टिन ट्रूडो ने हरदीप सिंह nijjar की हत्या के ऊपर बिना भारत का नाम लिए स्टेटमेंट जारी की है और उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में कहा कि जब से अमेरिका ने भी कनाडा की तरह भारत की सरकार के एम्प्लॉय के ऊपर आरोप लगाया कि उसने अमेरिका की धरती के ऊपर गुरपतवंत सिंह पन्नू की असैसिनेशन करवाने की कोशिश की है, उसके बाद से ही भारत सरकार के रुख में एक तरह की नरमी आई है। भारत के स्टांस में एक तरह का टोनल शिफ्ट देखने को मिल रहा है, यानी भारत की टोन पूरी तरह से चेंज हो गई है। उन्होंने आगे कहा कि भारत को अब समझ आ गया है कि वो इस तरीके के काम करके अपना रास्ता साफ नहीं कर सकते हैं। इसके साथ ही ट्रूडो ने आगे ये भी कहा कि भारत के रुख में अब ओपननेस आई है, यानी भारत खुलकर अब कनाडा के साथ कॉपरेट कर रहा है, जो कि पहले देखने को नहीं मिल रहा था। हम ऐसी सिचुएशन में नहीं आना चाहते हैं जहां पर हमें इस मसले के ऊपर भारत के साथ लड़ना हो। हम भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट और ट्रेड डील के ऊपर बातचीत करने को आगे बढ़ना चाहते हैं। हम भारत के साथ मिलकर अपनी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी को आगे बढ़ाना चाहते हैं। यहाँ पर जस्टिन ट्रूडो ने अपनी स्टेटमेंट में ये जताने की कोशिश की है कि उन्होंने भारत को कॉपरेट करने के लिए मजबूर कर दिया है और आखिरकार भारत नरम पड़ गया है और जो अमेरिका ने भी आरोप लगाए हैं उनकी वजह से अब भारत भी कनाडा के सामने झुक गया है और जस्टिन ट्रूडो इसको कनाडा की डिप्लोमेटिक विन साबित करना चाहते हैं। जस्टिन ट्रूडो ने इस तरह की स्टेटमेंट देकर ये पूरी तरह से साफ कर दिया है कि वो इस मामले को ठंडे बस्ते में कभी नहीं जाने देंगे, जबकि प्रधानमंत्री मोदी ने इस मामले के ऊपर एक भी स्टेटमेंट जारी नहीं की है। ना ही अमेरिका ने जो भारत के ऊपर आरोप लगाए हैं उसको लेकर अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने डायरेक्ट रूप से भारत को लेकर कुछ बोला है, लेकिन जस्टिन ट्रूडो लगातार इस केस के ऊपर स्टेटमेंट जारी कर रहे हैं और ऐसा करके वो कनाडा के अंदर वहां पर सिख वोटर्स को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं।